इसे ऐसे कहें जैसे आप इसका अर्थ लगाते हैं 15 नवंबर 2021 विश्वास की घोषना मैं घोषना करता हूँ कि मैं विशेश असाधारण और अलोकिक हूँ मैं घोषना करता हूँ कि मेरे पास अच्छे विचारों से भरा हुआ दिमाग है पर आजय के विचार नहीं विश्वास से मैं अच्छी तरह से सक्षम हूँ मैं अभिशिक्त हूँ, मैं सुसजित हूँ, मैं सामर्थी हूँ, मेरे विचार प्रति दिन परमेश्वर के वचन द्वारा निर्देशित होते हैं, कोई भी बाधा मुझे हरा नहीं सकती, क्योंकि मेरे मन को जीत के लिए क्रमादेश किया गया है, यह मेरी घोषना है, दिव् मैं इसे बोलता हूँ, मैं सैतान और इस दुनिया के तत्वों से उपर रहता हूँ, क्योंकि मैं ईश्वर क्रपा का सहयोगी हूँ, मेरे विश्वास से मैं बीमारी, रोग, अवसाथ, चिन्ता और सैतान और उसके सभी सातियों और ताकतों की सभी रणनीतियों पर विज़ से जीता हूँ, आमेन, मैं जैसा कहूंगा, मुझे एशु के नाम पर वही मिलेगा, मैं मजबूत हूँ, मैं स्वस्त हूँ, मैं धन्य हूँ, मैं सक्तिशाली हूँ, मैं अभिशिक्त हूँ, मैं स्वतंत्र हूँ, मैं इश्वर को प्रिय हूँ, मैं इश्वर और मानोजाति करपा पात्र हूं मैं वही बोलता हूं जो मैं देखना चाहता हूं ना कि जो मैं देखता हूं मैं एक अनमोल बीज हूं मुझे अपने ईश्व के घर में अच्छी जमीन पर लगाया गया है मेरे प्रभु के दर्बार में मैं तार के पेड़ की तरह पनपता हूं मैं हर मौसम म में प्रचुर मात्रा में फलुत्पन करता हूं मैं पौधों के रश से भरा हुआ हूं और बुढ़ापे में भी प्रभु में हरा हूं मैं ताजा और सम्रद होंगा मेरा पत्ता कभी नहीं मुर्जाता और जो कुछ भी मैं एसु के नाम पर करता हूं संपन हो जाता हूं एसु के नाम पर मैं अपने शरीर से बात करता हूं मैं आत्मा हूं मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक भौतिक शरीर में रहते हैं मेरी आत्मा मेरे अंतर्मन को आग्या देती है मेरा अंतर्मन सुनता है पढ़ता है और मेरे शरीर को निर्देश देता और मेरा शरीर पालन करता है व मैं अपने मनोभाव से बात करता हूं, मसी के मनोभाव की तरह परिपूर्ण हो जा, और मैं तुम्हें इश्वर के शब्द द्वारा सनरेखित करने के आग्या देता हूं, मैं अपने कांडरा अर्था सनायू और नसो के लिए जीवन बोलता हूं, मैं अपनी मान स्पेशियों और सनायू बंधन को ताकत बोलता हूं, मैं अपने दिल से बड़ी जीवन शक्ति की बात कहता हूं, मैं सामान में वेंटिलेशन, अर्थात वायू संचार और छिड़काव अनुपात बनाया रखने के लिए अपने फेफडों और उतकोसे बात करत हूं, मैं अपनी किड्ली को परिपूनता बोलता हूं, मेरे खून की हर कोशिका में जीवन है, मेरी हड़ी, जोड और उपास्थी, संरेखित, मजबूत और द्रड़ है, मेरी उंगलिया पूरी बुद्कुष्ट रूप से कारे करती है, मेरी आखे स्पष्ट रूप से और पूरी तरह से देखती है, और मेरे कान इस्टितम काम करते हैं, मेरी तवचा एक नए जन्मे बच्चे और ईश्वर की सुन्दर्ता के समान, चिकनी और स्वस्त है, मेरे बाल कोश कड़े हो गए हैं, मैं अपने बालों को अपने जगह में रहने के आग्या देता हूं, और जहां विकास की आवसक्ता होती है, मैं अपने कोश में वर्धी जारी करता हूं, मेरे दात, मसुडे, जवा, बंद और तंत्री का और रक्त की आपूर्ती सभी स्वस्त, मजबूत और परिपूर्ण है, मेरे सभी हार्मोन और नियूरो केमिकल ट्रांस्मीटर एक दूसरे के साथ पूर्ण सामन जस्य में है, और अपने कारियों को सामान रुप से निश्पादित कर रहा है, मेरा पाचन तंत्र सभी खाद्य पदार्तों को पचाने, अब सोशित करने और आत्म साथ करने में सक्षम है, और चया पचाय अब सिष्ट उत्पाद, नीमित रुप से उत् प्रणाली समय पर अंडे की कोसिका को उत्पादन कर रही है, जन्म तक भुरून की रक्स और पोशन करती है, मेरे शरीर का हरे कंग, हरे कोसिका ठीक उसी तरह कार्य करता है, जिस तरह से ईस्वर ने इसे कार्य करने के लिए उपांकित किया है, यिसु के नाम पर मैं अपने शरीर में किसी भी तरह की खराबी और कुरुपता करोगता हूं मेरा पूरा मानो शरीर रचना विज्ञाद और शरीर क्रिया विज्ञाद मसी येशु में परिपूर्ण है हालिलुया आमेन मैं जानता हूं मैं जानता हूं पिता ईश्वर मुझे प्यार करता है मैं जानता हू मैं जानता हूँ पुत्र इश्वर मुझे प्यार करता है।